नमस्कार दोस्तों, जेके सक्सेस पॉइंट के यूट्यूब चैनल में आपका स्वागत है। तो डियर फ्रेंड्स, ICAR में जो टेक्नीशियन की जो एग्जाम होने वाली है उसी के रिगार्डिंग हम सोशल साइंस की तैयारी है वो हमारे चैनल पर कर रहे हैं। तो उसी के रिगार्डिंग हम जो सोशल साइंस में understanding economic development वाला टॉपिक हमारा चल रहा था उसमें आगे के हम कुछ क्वेश्चन है वो आज की इस वीडियो में हम डिस्कस करने वाले हैं। लास्ट वीडियो में हमने टेन क्वेश्चन हैं वो इसमें डिस्कस किए थे और साथ में उसकी जो थ्योरी थी पूरे चैप्टर में जो भी थ्योरी बनने वाली थी डेवलपमेंट वाले पार्ट में तो उसको हमने डिस्कस किया था। साथ में कुछ इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस भी डिस्कस किए थे। तो उसी में आगे हम कुछ क्वेश्चंस हैं वो आज की इस वीडियो में हम डिस्कस करने वाले। तो आज का हमारा इसमें पहला क्वेश्चन है, आपके सामने दिखाई दे रहा होगा कि हमारे समाज के विभिन्न वर्गों के विकास लक्ष्यों को प्राप्त किया जा सकता। तो हमारा जो समाज है, हमारी जो सोसाइटी है, उसके अंदर जो विभिन्न जो डेवलपमेंट्स गोल हैं उनको किस प्रकार से हम हासिल कर सकते हैं, बल द्वारा हासिल कर सकते हैं या फिर लोकतांत्रिक पॉलिटिकल जो प्रोसेस है उसी के अंतर्गत कर सकते हैं या फिर हिंसक आंदोलन द्वारा या फिर आतंक द्वारा। तो कौन सी प्रोसेस के द्वारा हम जो विकास के लक्ष्य हैं उनको प्राप्त कर सकते हैं? तो उनको प्राप्त कर सकते हैं हम लोकतांत्रिक राजनीतिक प्रक्रिया, डेमोक्रेटिक जो पॉलिटिकल प्रोसेस के अंतर्गत हम इन लक्ष्यों को प्राप्त कर सकते हैं। मतलब आजकल पॉलिटिकल वाला सिस्टम बहुत अधिक चल रहा है कि हम पॉलिटिकल प्रोसेस के अंतर्गत अपना विकास जो का कार्य है वो पूर्ण करवा सकते हैं। तो इसमें ऑप्शन बी है वो राइट आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है हमारा इसमें, निम्नलिखित में से कौन सा कथन साक्षरता दर को परिभाषित करता है? तो कौन सा स्टेटमेंट है जो हमें डिफाइन करता है कि लिटरेसी जो रेट है वो क्या है, तो उसकी संपूर्ण जो परिभाषा है वो कौन सा कथन हमें बताता है। तो लिटरेसी रेट आप सभी जानते हैं क्या होती है, तो ये होती है यह सात वर्ष या उससे अधिक आयु वर्ग में साक्षर अनुपात के अनुपात को मापता है। मतलब सात वर्ष या उससे अधिक जो भी व्यक्ति है वो कितने पढ़े लिखे हुए हैं तो उसी को ये मापता है। तो ऑप्शन डी है वो राइट आंसर इसमें हो जाएगा। अगले क्वेश्चन को देखते हैं। अगला क्वेश्चन है इसमें निम्नलिखित में से कौन सी एक विकासशील देश की विशेषता नहीं है? तो which one of the following is not a feature of developing country. तो कौन सी जो विशेषता फीचर है जो डेवलपिंग कंट्रीज का नहीं है? तो चार ऑप्शन है उनमें से बताना है। तो कौन सा नहीं है, तो वो हो जाएगा हाई टेक्नोलॉजिकल डेवलपमेंट। मतलब जो विकासशील देश होते हैं उनमें उच्च तकनीकी विकास है वो नहीं होता है। अगर उसमें उच्च तकनीकी विकास हो जाए तो वो विकासशील देश थोड़ा रहेगा, वो विकसित देश की श्रेणी में आ जाएगा। तो ऑप्शन बी है वो करेक्ट आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है, एक अमीर परिवार की लड़की के लिए विकासात्मक लक्ष्य है। तो development goal for a girl from a which rich family. कोई रिच फैमिली की कोई गर्ल है तो उसके लिए डेवलपमेंट का जो लक्ष्य है, गोल है, वो क्या हो सकता है?
तो उसके लिए जो डेवलपमेंट का गोल होगा वो क्या होगा? वो होगा अपने भाई की जितनी आज़ादी उसे मिले, to get as much freedom as her brother gets. मतलब उसका भाई जितनी आज़ादी प्राप्त कर रहा है उसको भी उतनी ही आज़ादी अगर मिलती है तो वो उसको क्या मानती है? वो मानेगी कि ये उसके लिए एक विकास का गोल उसने अचीव कर लिया है। मतलब विकासात्मक लक्ष्य है वो उसका यही होगा कि उसके भाई को जितनी आज़ादी मिल रही है तो उसको भी उतनी ही आज़ादी मिले। नेक्स्ट क्वेश्चन को देखते हैं। उद्योगपतियों के लिए निम्नलिखित में से कौन सा एक विकासात्मक लक्ष्य है? जो इंडस्ट्रियल है तो उनके लिए डेवलपमेंट का जो मुख्य गोल होगा वो क्या होगा कि वो चीज़ हो जाए तो उनके लिए अच्छा कार्य होगा, मतलब विकास का एक कार्य होगा। तो उनके लिए क्या होगा? वो होगा टू गेट मोर इलेक्ट्रिसिटी, अधिक बिजली प्राप्त करने के लिए। अगर जो इंडस्ट्रियल्स हैं तो उनको अधिक से अधिक बिजली प्राप्त होगी तो वो उनके लिए बहुत अच्छा एक विकासात्मक लक्ष्य होगा कि वो उससे अपना उत्पादन क्षमता है वो और ज़्यादा इंक्रीज कर पाएंगे। तो वे अपना विकासात्मक लक्ष्य है वो किसको मानते हैं कि उनको ज़्यादा से ज़्यादा क्या मिले, इलेक्ट्रिसिटी है वो मिल सके। नेक्स्ट क्वेश्चन है हमारे इसमें, निम्नलिखित में से कौन सा मानदंड यूएनडीपी के अनुसार किसी देश के विकास को मापने का आधार है? जो यूएनडीपी जो है, जो ह्यूमन डेवलपमेंट का नापती है, तो वो उसका जो क्राइटेरिया है वो क्या है, किस बेसिस पे ये मैच्योर कर पाती है कि ये कंट्री है ये अच्छी डेवलपमेंट कर रही है। तो मानव विकास सूचकांक का वो किस आधार पर ये बता पाती है। तो यूएनडीपी के लिए इसमें पूछा गया है कि किस कौन कौन से मेजर फैक्टर है जिसके कारण ये जो विकास का मापने का आधार है वो बनाती है। तो वो कौन सा हो जाएगा? वो हो जाएगा प्रति व्यक्ति आय के आधार पर भी बनाती है, लोगों के जो शैक्षिक स्तर है, हाँ, एजुकेशनल लेवल है उसी के आधार पर भी, और हेल्थ स्टेटस है। तो इन तीनों ही चीज़ों के बेसिस पे ही वो क्या होती है, मानव विकास सूचकांक है वो तैयार करती है। तो ऑल ऑफ द अबो, उपयुक्त सभी है वो इसमें राइट आंसर हो जाएगा। यूएनडीपी है ये मानव विकास सूचकांक है उनको मापती है, ह्यूमन डेवलपमेंट है वो रैंक है वो ये प्रदान करती है। तो इंडिया की जो ह्यूमन डेवलपमेंट जो रैंक थी 2019 में, तो वो दो हज़ार उन्नीस सॉरी बीस में, तो वो कितनी थी? तो वो 20 में जो इंडिया की रैंक थी वो 131वीं थी। कौन सी थी? 131वीं थी। टोटल कितने देशों में से थी? तो ये टोटल एक सौ नवासी देशों में से इंडिया की रैंक थी ये 131वीं थी। तो आप हमें कमेंट करके बताएं कि इंडिया की रैंक थी वो सन 2019 में कितनी थी। अगला क्वेश्चन है हमारा इसमें, निम्नलिखित में से किस राज्य में उच्चतम मानव विकास सूचकांक है? जो ह्यूमन डेवलपमेंट जो है वो भारत के कौन से राज्य में सर्वाधिक है? तो हाईएस्ट ह्यूमन डेवलपमेंट इंडेक्स है वो कौन से स्टेट का है?
तो ये हमें बताना है। तो कौन से स्टेट का हो जाएगा? तो भारत में जो केरल है, केरल जो स्टेट है उसका ह्यूमन डेवलपमेंट जो स्टेटस है वो सबसे हाई है, तो एक नंबर पर है। इसका इंडेक्स जो तैयार हुआ तो ह्यूमन जो डेवलपमेंट इंडेक्स है उसमें केरल है वो प्रथम स्थान पर है। वहीं पंजाब की अगर हम बात करें तो पंजाब उस रैंक में नौवें नंबर पे है। उत्तर प्रदेश की बात करें तो ये थर्टी फिफ्थ नंबर पे है। वहीं वेस्ट बंगाल है वो ट्वेंटी एट्थ स्थान पे है। वहीं अगर हम सेकंड नंबर की बात करें फर्स्ट में तो केरला है, अगर सेकंड पे बात करें तो सेकंड पे आ जाएगा हमारा चंडीगढ़, और थर्ड की बात करें तो थर्ड पे क्या आएगा, गोवा। फोर्थ पे क्या हो जाएगा, वो लक्षद्वीप आ जाएगा, और फिफ्थ पे कौन सा हो जाएगा, वो दिल्ली हो जाएगा। तो ये पांच स्टेट भी आपको याद रखने हैं कि फर्स्ट पे केरला है, सेकंड पे कौन सा आ जाएगा वो चंडीगढ़, थर्ड पे गोवा, फोर्थ पे लक्षद्वीप और फिफ्थ पे कौन सा है वो दिल्ली हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन हमारे इसमें, देशों के विकास की तुलना करने के लिए सबसे महत्वपूर्ण विशेषता कौन सी है? कोई भी दो देश हैं तो उनकी हम विकास के बारे में अगर तुलना करें, डेवलपमेंट के बारे में अगर हम कंपैरिजन करें, तो वो उसके लिए जो मेन पॉइंट हमें चाहिए, एट्रीब्यूट क्या चाहिए इंपॉर्टेंट जो, तो उसके आधार पर हम इनकी तुलना कर सके, तो वो क्या चाहिए? तो वो साधन, आबादी, औसत आय, या फिर इनमें से कोई नहीं। तो इनमें से कोई नहीं है वो सही हो जाएगा, क्योंकि मानव विकास की जो सूचकांक है उसके आधार पर हम दो देशों की आपस के विकास की तुलना है वो कर सकते हैं। तो इनमें से वो ऑप्शन दे नहीं रखा तो नन ऑफ दीज है, इनमें से कोई नहीं है, वो इसका राइट आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है हमारे इसमें, निम्नलिखित में से किस देश में भारत की तुलना में उच्च एच डी आई रैंक है? तो भारत के पड़ोसी देश के दे, नाम दे रखे हैं जैसे श्रीलंका, नेपाल, बांग्लादेश और पाकिस्तान। तो इनमें से बताना है कि भारत की तुलना में कौन सा देश है जिसकी एच डी आई जो रैंक है वो सबसे बेहतर है, तो वो कौन से की हो जाएगी? भारत की रैंकिंग तो हमने बता दी थी कि आपको एक सौ इकतीसवीं थी, तो इनमें से कौन सा देश है जिसकी रैंक है वो भारत से अच्छी थी, तो वो हो जाएगा श्रीलंका। श्रीलंका की जो रैंक थी वो 72 थी, तो ये भारत से बेहतर देश हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है हमारे इसमें, केरल में शिशु मृत्यु दर कम है क्योंकि क्यों केरल जो है उसमें इन्फेंट जो मोर्टेलिटी रेट है वो कम है, क्यों है ये हमें बताना है। तो क्यों है, इसकी जो अच्छी जलवायु स्थिति है, गुड क्लाइमेट कंडीशन है, या ये इसका कारण होगा, या फिर इसके पास पर्याप्त बुनियादी ढांचा है या होगा, या फिर इसमें बुनियादी स्वास्थ्य और शैक्षिक सुविधाओं का पर्याप्त प्रावधान है, या फिर शुद्ध उपस्थिति अनुपात खराब है। तो इसमें कौन सा राइट आंसर हो जाएगा? तो इसमें जो ऑप्शन सी है, कौन सा आ जाएगा? ऑप्शन सी, इसमें बुनियादी स्वास्थ्य और शैक्षिक सुविधाओं का पर्याप्त प्रावधान है। तो इसके अंदर जो हेल्थ और एजुकेशनल जो फैसिलिटीज है वो बहुत अच्छी है, तो इस कारण वहाँ पर जो मोर्टेलिटी रेट है वो बहुत ही कम है। तो ऑप्शन सी है वो राइट आंसर हो जाएगा।
नेक्स्ट क्वेश्चन को देखते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है इसमें, मानव विकास सूचकांक निम्नलिखित में से किस स्तर के लोगों के आधार पर देशों की तुलना करता है? जो मानव विकास जो सूचकांक है, ह्यूमन डेवलपमेंट जो इंडेक्स है, वो किस स्तर के लोगों के आधार पर देशों की तुलना है वो करता है। तो उसमें एजुकेशनल स्तर है वो भी आता है, हेल्थ स्टेटस है वो भी आता है, और पर कैपिटा जो इनकम है प्रति व्यक्ति आय उसको भी शामिल किया जाता है। तो इसमें ऑल ऑफ the above उपयुक्त सभी है वो राइट आंसर हो जाएगा, क्योंकि जो किसी भी देश का जब हम ह्यूमन डेवलपमेंट इंडेक्स है वो तैयार करते हैं तो इन सभी चीज़ों को ध्यान में रखकर वो इंडेक्स है वो तैयार किया जाता है कि उस देश का शैक्षिक स्तर कैसा है, वहाँ की जो हेल्थ स्टेटस है वो किस प्रकार से है और प्रति व्यक्ति आय है वो कितनी है। तो इन सभी चीज़ों को ध्यान में रखकर वो इंडेक्स है वो तैयार किया जाता है। नेक्स्ट क्वेश्चन है हमारे इसमें, उच्च शिशु मृत्यु दर के कारण है। हाई इन्फेक्ट जो मोर्टेलिटी रेट है उसका कारण क्या है? किसी स्टेट में अगर ज़्यादा से ज़्यादा शिशु मृत्यु दर हो रही है तो उसका प्रमुख कारण क्या है? तो क्या कारण हो सकता है? स्वास्थ्य की अपर्याप्त सुविधाएं, ढांचागत सुविधाओं का अभाव, या फिर जागरूकता की कमी, या फिर ए और बी दोनों। तो इसमें हो जाएगा ए और बी दोनों। कौन सा हो जाएगा? बोथ ए एंड बी। यहाँ पर जिस जगह पर अगर स्वास्थ्य की जो सुविधाएं हैं उनमें कमी होगी और वहाँ पर जो आधारभूत सुविधाएं हैं, इंफ्रास्ट्रक्चर जो फैसिलिटीज़ हैं उनकी अगर कमी होगी तो वहाँ पर क्या होगी, जो मोर्टेलिटी रेट है वो क्या हो जाएगी, ऑटोमेटिक ही बढ़ जाएगी। नेक्स्ट क्वेश्चन हमारा इसमें, निम्नलिखित में से किस पड़ोसी देश का मानव विकास रैंक के मामले में भारत से बेहतर प्रदर्शन है? तो ये क्वेश्चन पहले आ चुका है, तो हमने इसको डिस्कस किया था कि श्रीलंका है, उसका जो एच डी आई रैंक है वो सबसे अच्छा है, तो श्रीलंका इसमें राइट आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन हमारा इसमें, देशों की तुलना करने के लिए सबसे महत्वपूर्ण विशेषता कौन सी है? जब हम दो देशों का कंपैरिजन करते हैं तो उसमें के लिए सबसे इंपॉर्टेंट जो थिंक होती है वो क्या होती है? तो वो हो जाएगी ह्यूमन डेवलपमेंट इंडेक्स HDI, मानव विकास जो सूचकांक होता है उसी के आधार पर हम दो देशों की तुलना है वो कर पाते हैं। तो ऑप्शन ए है वो राइट आंसर हो जाएगा। अंतिम प्रश्न को हम देखते हैं, इसमें हमारा अंतिम प्रश्न होगा इसमें कि बारह हजार छप्पन अमेरिकी डॉलर प्रति वर्ष या उससे अधिक प्रति व्यक्ति आय वाले देशों को क्या कहा जाता है? मतलब ये 2017 के संदर्भ में पूछा गया है कि बारह हजार छप्पन अमेरिकी डॉलर प्रतिवर्ष या फिर उससे अधिक अगर कोई व्यक्ति की आय है तो वो देश है वो कौन सी देश की श्रेणी में आ जाएगा? तो वो आ जाएगा रिच कंट्रीज की श्रेणी में, अमीर देशों की श्रेणी में वो देश आ जाएगा।
तो डियर फ्रेंड्स, ये थे आज के हमारे कुछ इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस। आशा करते हैं आपको वीडियो पसंद आए। वीडियो पसंद आए तो प्लीज़ वीडियो को लाइक करें, कमेंट करें, अपने दोस्तों में ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करें। हमारे चैनल पर इसी प्रकार से रेगुलरली जो क्लासेज हैं वो आती रहेंगी, तो आप चैनल के साथ जुड़े रहें। और अगर आपने चैनल को अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया है तो सब्सक्राइब जरूर कर लें और साथ में जो नोटिफिकेशन बेल है वो भी प्रेस कर लें ताकि आगे आने वाली वीडियो की नोटिफिकेशन है वो आपको जल्द से जल्द मिल सके। धन्यवाद।